दोस्तों, आज की ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाली है। आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे कि ये प्रोज क्या होता है। हम लोग समझेंगे कि ये POETRY से किस तरह से अलग है, इसका मतलब क्या होता है और क्या-क्या टाइप्स होते हैं, किस-किस टाइप से प्रोज लिखा जाता है इंग्लिश लिटरेचर में। एक लैटिन वर्ड होता है प्रोजा ओरेटियो, जिसका मतलब होता है स्ट्रेट फॉरवर्ड या फिर डायरेक्ट स्पीच। वहां से इस वर्ड प्रोज का ओरिजिन होता है। अब स्ट्रेट फॉरवर्ड या सीधी बातचीत क्या होती है? सीधा-सीधा किसी को बता देना। POETRY के अंदर घुमा फिरा के बात की जाती है, लेकिन प्रोज के अंदर सीधी-सीधी डायरेक्ट स्पीच होती है, जिसमें सीधी सिंपल बात बता दी जाती है। POETRY के अंदर राइम, मीटर, रिदम ऐसी चीज़ों को फॉलो किया जाता है, ऐसे स्ट्रक्चर को फॉलो किया जाता है, लेकिन प्रोज के अंदर ऐसे स्ट्रक्चर को फॉलो करना ज़रूरी नहीं है। प्रोज के अंदर पैराग्राफ्स होते हैं, जबकि POETRY के अंदर राइम, रिदम और मीटर। POETRY को समझना सबके बस की बात नहीं होती, लेकिन प्रोज को हर कोई समझ सकता है। दोस्तों, मैं आपको इसके टाइप्स बताता हूँ। कुछ कुछ टाइप्स हैं इसके: autobiography, biography, essay, report, letter, newspaper articles, novels, satires, fictional prose, non fictional prose. अलग-अलग टाइप से लिखा जा सकता है इसको। इन सब के अलावा भी बहुत सारे टाइप्स होते हैं प्रोज राइटिंग के। ये autobiography, biography, essay, letters, memoirs, newspapers, articles, ये सारी चीज़ें नॉन फिक्शनल प्रोज में गिनी जाती है। जबकि फिक्शनल प्रोज में क्या गिना जाता है? Mysteries, science fiction, romance, fantasy, crime thriller, short story, novels, novella, fables, myths, folk tales, ये सारे फिक्शनल प्रोज में आते हैं। नॉन फिक्शनल और फिक्शनल प्रोज में फ़र्क क्या होता है? नॉन फिक्शनल के अंदर तो रियल इवेंट्स, रियल चीज़ों को बताया जाता है, जैसे न्यूज़पेपर के अंदर रियल घटनाओं को बताया जाता है, वैसे लेटर्स के अंदर भी ऐसा ही होता है, रिपोर्ट्स के अंदर भी ऐसा ही होता है और ऑटोबायोग्राफी, बायोग्राफी में भी ऐसा ही होता है। जबकि फिक्शनल प्रोज के अंदर सारी चीज़ें इमेजिनेशन से तैयार की जाती है। राइटर फिक्शनल प्रोज को लिखने के लिए भले ही इंस्पिरेशन ले रियल कैरेक्टर्स से, लेकिन डिज़ाइन किए हुए होते हैं वो अपने फिक्शन के हिसाब से। यानी राइटर के लिए कहानी को गढ़ना, कैरेक्टर स्केच को तैयार करना एक बहुत ही चैलेंजिंग टास्क होता है दोस्तों। अब ध्यान देना मैं क्या बोलने जा रहा हूँ। लैटिन लैंग्वेज का बहुत ही बड़ा इन्फ्लुएंस था यूरोपियन कंट्रीज के अंदर प्रोज की डेवलपमेंट में, लैटिन लैंग्वेज का, स्पेशली मार्कस सिसरो। ये एक रोमन ऑरेटर थे, इन्होंने बहुत रोल प्ले किया प्रोज को फेमस करने के लिए। और फ्रांसिस बेकन, इन्होंने भी प्रोज को बहुत ही फेमस किया अपने एसेज लिखकर। और एक नाम और लिख लो, सर जॉन फोर्टेस्क्यू, इन्होंने बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया था फिफ्टींथ सेंचुरी में इंग्लिश प्रोज की डेवलपमेंट में। इनके अलावा रेजिनाल्ड पीकॉक, जो कि इनसे पहले के थे, उन्होंने भी प्रोज को बहुत ही फेमस किया दोस्तों। उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपके लिए कुछ हेल्पफुल साबित होगी। आज की इस वीडियो में बस इतना ही।